Hello friends, welcome to Agriculture Plus. मेरा नाम है शिखर। आज हम बात करने वाले हैं soil erosion के पार्ट टू, जिसमें हम वाटर इरोजन के बारे में पढ़ेंगे। हमने पार्ट वन में विंड इरोजन के बारे में पढ़ा है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं वाटर इरोजन होता क्या है। वाटर इरोजन उसे कहते हैं कि जो भी इरोजन वाटर की वजह से हो रहा है, सिंपली उसे हम वाटर इरोजन कहेंगे। अगर हम इनके फॉर्म्स की बात करें तो सबसे पहले स्प्लैश इरोजन होता है, फिर सीट इरोजन, फिर rill erosion, gully erosion, ravines, landslide and stream bank erosion. ये जो चीज़ें लिखी हैं ये सीक्वेंस वाइज में होती हैं सॉइल में। मान लीजिए कि आपका फील्ड है और इसमें सॉइल है आपकी। सबसे पहले स्प्लैश इरोजन होगा। स्प्लैश इरोजन का मतलब होता है कि जब आपकी बारिश होगी, रेन ड्रॉप्स नीचे की तरफ गिरेंगे तो जो सॉइल है अपनी बॉडी से जुड़ी है वो टूट के अलग होगी, और जब टूटेगी तो वो छिटक जाएगी, दूसरी तरफ गिरेगी वहाँ से। इसी तरीके से सीट इरोजन होता है। सीट इरोजन में क्या होता है कि एक यूनिफॉर्म थिन लेयर फील्ड से रिमूव हो जाती है। ये फार्मर को पता भी नहीं चलता है। कभी-कभी इस पे क्वेश्चन आता है कि सबसे सीरियस इरोजन कौन सा है, और कहीं-कहीं आंसर दिया गया होता है सीट इरोजन। वो इसलिए होता है क्योंकि सीट इरोजन को फार्मर देख नहीं पाता है और उसके फील्ड में इरोजन होता रहता है। फिर आता है रिल इरोजन। रिल इरोजन में क्या होता है कि जब वाटर ड्रॉपलेट्स इकट्ठा हो जाती हैं और एक साथ बहने लगती हैं तो उसके साथ जो सॉइल बहती है वो, वो रिल इरोजन कहते हैं। अब जब बहुत सारे रिल्स एक साथ मिल रही हैं और आगे जाके और बड़ी हो रही हैं तो ये हो गया आपका गली इरोजन। और यही गली और बड़ा रूप धारण कर लेती है तो इसे कहते हैं हम रेवाइंस। और उसके बाद फिर वहाँ पे लैंडस्लाइड होता है इसमें, क्योंकि जब बहुत ज़्यादा बीच में खाली गड्ढा हो जाएगा तो बगल बगल की जो मिट्टी है इसमें कट कट के गिरती रहेगी। फिर आता है stream bank erosion. Stream bank erosion आपका ये जहाँ पे वाटर का बहाव ज़्यादा होता रहता है वहाँ पे होता है। इसको बहुत कम ही लिखा हुआ देखा जाता है। चलिए हम एक एक करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं स्प्लैश इरोजन। इसे हम रेन ड्रॉप इरोजन भी कहते हैं, क्योंकि ये रेन की ड्रॉपलेट जब नीचे गिरती हैं तो उसकी वजह से होता है स्प्लैश इरोजन। एक क्वेश्चन इसमें पूछा जाता है कि first form of water erosion, तो उसका आंसर है स्प्लैश इरोजन, मतलब कि वाटर इरोजन का सबसे पहला फॉर्म जो सबसे पहले होता है वाटर इरोजन, वो होता है स्प्लैश इरोजन के थ्रू। फिर हम बात करें सीट इरोजन की। सीट इरोजन में इसमें रिमूवल होता है टॉप थिन लेयर का, ठीक है, and inconspicuous type of soil erosion, मतलब कि इसको हम ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं इसके ऊपर कि इरोजन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये इरोजन होता रहता है क्योंकि हमें इस पता ही नहीं चल पाता है। चलते हैं हम नेक्स्ट स्लाइड में, हम बात करते हैं रिल इरोजन की। जैसे जैसे रन ऑफ स्टार्ट होता है, रन ऑफ मतलब कि जो हमारा वाटर है फील्ड में या फिर कहीं पे भी, वो जब बहना स्टार्ट होता है तो उसे कहते हैं हम रन ऑफ। तो वो चैनलाइजेशन भी शुरू करता है और साथ साथ ही इरोजन यूनिफॉर्म नहीं रहता है, जिधर की तरफ भी ढलान एरिया रहता है उधर की तरफ ही वाटर का फ्लो होता चला जाता है और चैनलाइजेशन बिगिन होता है। चैनलाइजेशन मतलब कि वहाँ पे नाली बनती जाती है एक। फिर हम बात करें गली इरोजन की। गली इरोजन में unchecked rills result in increased channelization of run off. जब हमारा रिल बन चुका होता है तो वो जब आगे जाता है और बहते बहते आगे जाता है तो वो और बड़ा रूप धारण कर लेता है, तो वो गली इरोजन का रूप ले लेता है। अब run off and waste slope cause deep and wide channel. अब गली इरोजन में क्या होता है कि रन ऑफ इतना ज़्यादा, इतनी तेज़ी से पानी आ रहा होता है कि आगे और गहरा और, और चौड़ा होता चला जाता है। अगर इसको नहीं रोका जाए तो इन तरह के फील्डों में कल्टीवेशन डिफ़िकल्ट हो जाता है, गली इरोजन में कल्टीवेशन डिफ़िकल्ट हो जाता है। ये भी क्वेश्चन आ जाता है कि, कि कौन से फॉर्म तक हम फील्ड में कल्टीवेशन कर सकते हैं, तो हम रिल इरोजन तक आसानी से कर सकते हैं। गली इरोजन में हमको मैकेनिकल मेजर चाहिए होंगे उसको सही करने के लिए, तभी उसमें हम कल्टीवेशन कर पाएंगे। अगर हम क्लासिफिकेशन की बात करें गली इरोजन की, तो स्मॉल में जो उसकी डेप्थ होती है लेस देन वन मीटर होती है और ड्रेनेज एरिया लेस देन दो हेक्टेयर होता है। ड्रेनेज एरिया मतलब कि कितनी दूरी से पानी आ रहा है और एक गली के थ्रू जा रहा है, तो ये लगभग दो हेक्टेयर एरिया से पानी आ रहा होता है, किसी गली के थ्रू जा रहा होता है। अगर हम मीडियम की बात करें तो एक से पाँच मीटर इसकी डेप्थ होती है और इसका जो ड्रेनेज एरिया होता है दो से बीस हेक्टेयर, ये जो एरिया है ये दो से बीस हेक्टेयर तक हो जाता है। इसी तरीके से लार्ज की बात करें तो ये इसकी जो डेप्थ बनती है ग्रेटर देन फाइव मीटर बन जाती है चैनल की। और इसका जो एरिया होता है, जितने एरिया को कवर करता है जहाँ से इसका पानी फ्लो होता है, ये लगभग बीस हेक्टेयर से ज़्यादा का एरिया होता है। अब नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। हम बात करें रेवाइंस की। रेवाइंस क्या होती हैं कि जो large gullies and their network are called ravines. अब मान लीजिए गली बनी है, ठीक है, ये, और यहाँ से आगे जाके ये एक गली बन रही है, तो इसकी बहुत सारी पतली पतली रेवाइंस होंगी जहाँ से इसमें फील्ड से पानी जा रहा होगा। तो क्या हो गया, ये सब, ये सब रेवाइंस हो गई, पतली पतली गलियाँ। आगे जाके फिर गली का फॉर्म लेती हैं, फिर और आगे जाके और बड़ी गली बनती है। फिर हम बात करें लैंडस्लाइड की, तो लैंडस्लाइड में क्या होता है कि जो पहाड़ी इलाके होते हैं वहाँ पे स्टीप स्लोप की वजह से जब soil erosion होता है तो उसके साथ साथ लैंड भी स्लाइड हो जाती है वहाँ पे। ये अक्सर माउंटेन्स में अगर करता है जहाँ स्लोप पहाड़ी का बीस परसेंट से ज़्यादा होता है और इसकी विड्थ जो होती है वो छः मीटर होती है। और ये जनरली क्या करता है, रोड रोड्स को ब्लॉक कर देता है हिली एरियाज में। देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। फिर हम बात करते हैं स्टीम बैंक इरोजन की। Stream bank erosion is, is the removal of stream bank soil by water either flowing over the slides of the stream और स्कूपिंग फ्रॉम the air. मतलब कि जब कहीं से पानी बह रहा है, मान लीजिए एक झरने टाइप का कुछ है, यहाँ से पानी जब नीचे गिर रहा है तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इरोजन होगा सॉइल का। ये हो गया आपका स्टीम बैंक इरोजन। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट स्लाइड की। अगर हम बात करें इनके मैकेनिज्म की वाटर इरोजन की, तो इसमें टू प्रोसेस इन्वॉल्व हैं। पहला डिटैचमेंट है, दूसरा ट्रांसपोर्ट है। डिटैचमेंट मतलब कि सॉइल के पार्टिकल्स को पहले अलग करता है और उसके बाद इसको ट्रांसपोर्ट कर देता है, एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा देता है।
Detachment in energy which is mainly supplied by the falling rain drops. अब डिटैचमेंट कैसे होगा? डिटैचमेंट के लिए एनर्जी चाहिए वाटर में, तो वाटर में वो एनर्जी अक्सर कहाँ से आती है? जब हमारी बारिश होती रहती है वो एनर्जी उससे आती है। जब वो नीचे गिरती है तो सॉइल के पार्टिकल्स को डिटैच करती जाती है। साथ साथ ही जब पानी बहुत सारा इकट्ठा हो जाता है, जब वो फ्लो करता है तो रन ऑफ के साथ साथ अपने को साथ साथ सॉइल को भी बाहर ले जाता है। अब नेक्स्ट लाइन की बात करते हैं। Transport of detached soil particles is carried out by flowing water which occurs due to the slope of land. अब नेक्स्ट लाइन में कह रहा है कि जो सॉइल के पार्टिकल्स डिटैच हो गए होते हैं वो वाटर के फ्लो की वजह से एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट होने लगते हैं, आगे बढ़ने लगते हैं। नेक्स्ट लाइन की फिर पढ़ते हैं। Along with run off soil is carried away, soil particles less than 0.5 millimeter in diameter are suspended in water. जो सॉइल पार्टिकल्स 0.5 मिलीमीटर से कम होती हैं वो वाटर में ही सस्पेंड रहती हैं और रन ऑफ के साथ साथ आगे बढ़ती हैं। सस्पेंड रहती हैं मतलब कि वाटर में घुली रहती हैं वो, मतलब पानी आपको गंदा दिखेगा, उसी के साथ साथ आगे बढ़ती रहती हैं। फिर हम नेक्स्ट लाइन की बात करते हैं। इसमें है फैक्टर्स इन्फ्लुएंसिंग वाटर इरोजन। कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो वाटर इरोजन को प्रभावित करते हैं? तो सबसे पहला हमारा आता है rainfall, type of vegetation, soil, man and beast. Beast का मतलब होता है जंगली जानवर, ठीक। रेनफॉल क्या होगा कि जब हमारी जितनी रेनफॉल की इंटेंसिटी जितनी ज़्यादा तेज़ होगी, जितनी तेज़ी से बूंद गिर रही होगी, जितनी बड़ी बूंद गिर रही होगी ड्रॉप्स, उतना ही ज़्यादा हमारा सॉइल का इरोजन होगा। टाइप ऑफ वेजिटेशन की बात करते हैं तो वेजिटेशन हमारा जितना घना होगा उतना कम सॉइल का इरोजन होगा और जितना कम घना होगा उतना ज़्यादा सॉइल का इरोजन होगा। अगर हम सॉइल की बात करते हैं तो सॉइल में भी कुछ सॉइल की प्रॉपर्टीज़ होती हैं कि एलुवियल सॉइल है या फिर सैंडी सॉइल है, इन सब सॉइलों में ज़्यादा इरोजन होगा as compare to black soil, क्योंकि वो सब ब्लैक सॉइल वाले पार्टिकल्स अच्छे से बाइंड रहते हैं। एक मैन भी है कारक वाटर इरोजन का, जो ये अपनी सुविधा के लिए बहुत सारी चीज़ों का एक्सप्लॉयटेशन कर रहा है। अब नेक्स्ट लाइन कह रहा है कि water erosion directly depends on intensity of rainfall. ये वाटर इरोजन है ये डायरेक्टली डिपेंड करती है इंटेंसिटी ऑफ रेनफॉल पे। इंटेंसिटी ऑफ रेनफॉल में मतलब कि रेनफॉल कितनी तेज़ी से हो रहा है, कितना ज़्यादा हो रहा है, उसी पे डिपेंड करता है कि कितना वाटर इरोजन आपका होगा। फिर नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं।
Thank you.